सर्दी का मौसम और ऐसे में सुंदर फूलों का दीदार, ये सभी आपका दिन बनाने के लिए काफी हैं। भोपाल के पुष्प गार्डन का नजारा इन दिनों देखते ही बनता है। रंग बिरंगे फूल, तरह तरह के दृश्य, जिसे देखकर आपका दिल भी बाग बाग हो जाएगा। इस पुष्प प्रदर्शनी की सैर पर ले जा रहे हैं संवाददाता सूरज शर्मा।
सर्दियों का मौसम यानी रंग बिरंगे फूलों की खुशबू और रंग बिरंगे फूलों का मौसम। जी हाँ, दरअसल हम इस रोज़ रोज़ सोसाइटी प्रदर्शनी में खड़े हैं जहां पर कई प्रकार के गुलाबी पुष्प प्रदर्शनी लगाई गई है, यानी सेवंती की किस प्रकार की वैरायटीज़ होती हैं उसको लेकर एक बड़ी प्रदर्शनी लगाई गई है। आप देख सकते हैं किस तरीके से, जिस तरीके से प्रदर्शनी लगी है, बड़ी संख्या में लोग बाग भी यहाँ पर प्रदर्शनी देख रहे हैं और ख़ास तौर से चाहे निजी संस्थान हो, घर हो या सरकारी उपक्रम हो, सभी के संस्थानों से ये जो फूल लगे हुए हैं, जो सेवंती है वो यहाँ पर लेके आए हैं। और किस तरीके की कई वैरायटी है, कई अलग-अलग वैरायटी है। पिछले सात साल से माना जा रहा है कि ये जो प्रदर्शनी है यहाँ पर लगाई जाती है। तो सर, किस तरीके की प्रदर्शनी है, कुछ अलग दिख रहा है। अमूमन हम देखते हैं सिर्फ गुलाब की प्रदर्शनी होती थी, लेकिन आज सेवंती की जो अलग-अलग वैरायटी उसकी प्रदर्शनी लगाई है आपने।
जी हाँ, ये पिछले सात साल से हम लोगों ने शुरू किया है, क्योंकि गुलाब तो आजकल अब सबको पता है कैसे होते हैं। गुलदाउदी की वैरायटी लोग बाग भूल गए थे। गुलदाउदी का मतलब सेवंती होती है और सेवंती का मतलब लोग या तो हार से रिलेट करते हैं या फिर वेणी से। सिर्फ सफ़ेद और पीली सेवंती। यहाँ पर विभिन्न प्रकार की सेवंती आपको दिखेगी, छोटे से बड़े तक अलग अलग तरह की होती है, अलग अलग उनके नाम हैं और नाम किस लिए हैं वो भी आप देख सकते हैं।
अच्छा, सुना था एक कोई स्पाइडर नाम से भी कोई वैरायटी है, क्या है कुछ?
जी हाँ जी हाँ, ये स्पाइडर वैरायटी है। यहाँ पर ये सफ़ेद है, लाल है। देखिए स्पाइडर जैसे होता है, जैसे उसके हज़ारों या सैकड़ों पैर होते हैं, वैसे इस तरह से इसके सैकड़ों पैर जैसे निकले हुए हैं, इसलिए इसको स्पाइडर वैरायटी कहते हैं।
अच्छा, कंपटीशन भी आपने रखा है प्रदर्शनी का, तो क्या मकसद रहता है कि आप एक प्रतियोगिता रखते हैं, अलग-अलग प्रकार की सेवंती लोग आप यहाँ पर लाते हैं, क्या प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन भी होता है?
जी हाँ जी हाँ। जी हाँ, शाम को इसका प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन होगा। इसमें कैश अवार्ड इंडिविजुअल जो होते हैं, व्यक्तिगत जो होते हैं, उनको कैश अवार्ड देते हैं।
आप मान सकते हैं कि जो सर्दी का मौसम है और रंग बिरंगे फूल भी अब जो है वो अपना रंग दिखाना शुरू कर दिए हैं। शायद यही वजह है कि एक प्रदर्शनी भी यहाँ पर आयोजित की है और उम्मीद है कि कुछ दिनों बाद ही एक गुलाब की भव्य प्रदर्शनी भी यहाँ पर लगाई जाएगी। विजय सेजकर के साथ सूरज शर्मा, Bansal News, भोपाल।